नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। और आज मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपके पास भी है कंप्यूटर या लैपटॉप और उसके अंदर आपका कोई फ़ोटो है और आप अपने फ़ोटो का बैकग्राउंड बदलना चाहते हैं, आपको बैकग्राउंड अच्छा नहीं लग रहा है या आपका कोई फ़ोटो है जिसका आप जो पीछे का हिस्सा है यानी बैकग्राउंड है उसे बदलना चाहते हैं, तो कैसे बदलें, आइए आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं। यहाँ पे ये वीडियो बिल्कुल उन लोगों के लिए है जिनको कंप्यूटर चलाना ज़्यादा नहीं आता है। और यहाँ पे अगर आपको थोड़ा बहुत भी कंप्यूटर चलाना आता है, लैपटॉप चलाना आता है, तो आप ये काम आसानी से कर सकोगे। यहाँ पे सबसे पहले आप अपने लैपटॉप में या कंप्यूटर में नेट कनेक्ट कर लीजिए। नेट कनेक्ट करने के कई सारे तरीके होते हैं। आप अपने मोबाइल का नेट कनेक्ट कर सकते हैं या वाईफाई कनेक्ट कर सकते हैं। तो नेट कनेक्ट कर लीजिए, हमें नेट की ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पे। फिर यहाँ पे आपको अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में गूगल ओपन कर लेना है या गूगल क्रोम ओपन कर लेना है। तो हमने गूगल क्रोम ओपन कर लिया है। यहाँ पे आपको ऊपर एक डब्बा मिलेगा, आपको यहाँ पे सर्च करना है रिमूव बीजी। आप इसे ध्यान से देख लीजिए और एंटर कर लीजिए। इससे पहले आपका जो फ़ोटो है वो आपके पास होना चाहिए। आप देख सकते हैं मेरे पास एक फ़ोटो है जो कि शाहरुख खान का फ़ोटो है, हमने एग्जाम्पल के लिए लिया है। इसका हम बैकग्राउंड हटाएंगे और चेंज करेंगे। तो यहाँ पे हम उसी वेबसाइट पे जाते हैं जो मैंने आपसे कही थी। यहाँ पे आपको मिलेगा रिमूव बैकग्राउंड फ्रॉम इमेज, आपको इस पर क्लिक करना है, थोड़ा सा वेट करना है, ये वाला पेज आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आपको मिलेगा अपलोड इमेज, इस पर क्लिक करें। अपना जो फ़ोटो है वो ले लीजिए। यहाँ पे हम ये वाला फ़ोटो लेंगे, सेम फ़ोटो है दो बार एक जैसे, हम ये वाला फ़ोटो लेंगे, इस पर हम क्लिक करते हैं और ओपन कर लेते हैं। थोड़ा सा आपको वेट करना है और यहाँ पे आपका जो फ़ोटो है वो इसका बैकग्राउंड हट जाएगा। पर यहाँ पे हम नया बैकग्राउंड लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको मिलेगा यहाँ पे एडिट, एडिट पे क्लिक करना है आपको। यहाँ पे आपको नीचे की तरफ मिल जाएंगे फ़ोटो वाला ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको कई सारे बैकग्राउंड मिल जाएंगे। जैसे कि ये क्लिक करूँगा मैं तो पीछे आप देख सकते हैं कौन सा बैकग्राउंड आ गया है। हम ये भी कर सकते हैं, ये भी कर सकते हैं। यहाँ पे पीछे की तरफ आप देख सकते हैं कई सारे बैकग्राउंड आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे आप कोई भी अच्छा सा बैकग्राउंड देख के ला सकते हो, आपको कई सारे बैकग्राउंड यहाँ पे मिल जाएंगे। तो मैं आला करता हूँ, आप देख सकते हैं। जो भी आपको अच्छा लग रहा है वो देख लीजिए और डाउनलोड पे क्लिक कर लीजिए। फिर डाउनलोड कर लीजिए और आपका फ़ोटो जो है वो डाउनलोड हो जाएगा। अब इसे ओपन कैसे करना है फ़ोटो को मैं आपको बता देता हूँ। तो आपको अपने this P C या my computer को चालू करना है।
यहाँ पर आपको मिलेगा डाउनलोड ऑप्शन, डाउनलोड नाम का फोल्डर, इस पर क्लिक करें और यहाँ पे आपका वो फ़ोटो आ चुका होगा जो आपने डाउनलोड किया है। आप देख सकते हैं कि हमारा फ़ोटो का जो background है वो कितने अच्छे से चेंज हुआ है, पता ही नहीं लग रहा है कि हमने जो फ़ोटो है उसका background change करा है। पीछे की तरफ कोई वो नहीं आ रहा है कि आउटलाइन वगैरह। तो शायद आपको समझ में आया होगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है, मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है तो कमेंट करें।